दोस्तों Pradeep Giri eleven twelfth academy channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप कॉम्प्लेक्स नंबर की बात करोगे दोस्तों तो यूनिट टेस्ट में कौन कौन से क्वेश्चन सर आ सकते हैं, तो आज मैं वही वीडियो आपको देने जा रहा हूँ। आप सबसे पहले इन सभी क्वेश्चंस के प्रैक्टिस कर लो। और साथ में एक और चीज़ मैं बोलना चाहता हूँ कि दोस्तों देखो, टेंथ का जो बोर्ड एग्जाम होता है, ट्वेल्थ के जो बोर्ड एग्जाम्स होते हैं, पेपर बोर्ड एग्जाम्स की ओर की ओर से आता है, मतलब ओवरऑल सिलेबस को कवर किया जाता है। बट जब 11th का जो पेपर होता है दोस्तों, ये कॉलेज की ओर से आता है और हो सकता है कि कॉलेज में कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जो नहीं पढ़ाए जाते और उसके ऊपर फिर वो क्वेश्चंस नहीं देंगे। तो कॉलेज में एक और चीज़ मैं क्वेश्चन दे रहा हूँ, उसे आपको फॉलो तो करना है, बट एक और चीज़ ध्यान रखना है कि आपके क्लास में जो बच्चा रेगुलर कॉलेज जा रहा है, थोड़ा उससे बुक ले लो, एक बार देख लो कि टीचर्स ने कॉलेज में किस तरह के क्वेश्चन सॉल्व कराए हैं। हो सकता है कि अगर समझो मैंने कोई क्वेश्चन दिया है, वो टॉपिक टीचर ने पढ़ा ही नहीं, तो उसके क्वेश्चन आने के चांसेस नहीं है। बट ट्वेल्थ में ऐसा नहीं होता है। ट्वेल्थ और टेंथ में दोस्तों पूरा का पूरा, चाहे टीचर्स कितना भी सिलेबस पढ़ा है, पूरा का पूरा सिलेबस आपके एग्जाम में आता है। तो चलते हैं दोस्तों, वन बाय वन चीज़ों को स्टार्ट करते हैं। देखो सबसे पहले अगर आप देखोगे तो कॉम्प्लेक्स नंबर मैंने एंगल एंड इट्स मेजरमेंट के ऊपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे दिया है। प्लीज अगर आप वीडियो के नीचे कमेंट करोगे तो केमिस्ट्री का, बायोलॉजी का और फिजिक्स के ऐसे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम यूनिट टेस्ट के देंगे। उस लेसन का आप नाम भी लिखते जाओ, तो यूनिट टेस्ट के पहले आपको एक अच्छा प्रिपरेशन करने के लिए हेल्प मिल जाएगा। तो दोस्तों देखो, एक्सरसाइज नंबर 1.1 में सबसे पहले आपको क्वेश्चन नंबर सेकेंड का बस first and six question solve, first and six question बस सॉल्व करना है। क्वेश्चन नंबर थर्ड का फर्स्ट प्लीज नोट डाउन कर लेना, फर्स्ट एंड uh, दोस्तों आपको फिफ्थ uh, वाला सॉल्व करना चाहिए। देन दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर में आपको दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवेंथ एंड दोस्तों इसके बाद आपको डायरेक्ट क्वेश्चन नंबर दोस्तों सेकेंड सॉल्व करना चाहिए। देन मेन क्वेश्चन फिफ्थ आपको सॉल्व करना चाहिए। एंड दोस्तों इसके बाद question number seven, please question number seven में जितने भी क्वेश्चन है, आप मेरा वीडियो अगर आपने देखा होगा तो इसमें कोई दिक्कत नहीं होगा, फिर भी उसमें मैं आपको दो क्वेश्चन दे रहा हूँ सॉल्व करने के लिए। उसमें आप सेवेंथ वाला सॉल्व कर लो और फर्स्ट वाला सॉल्व कर लो। एंड देन दोस्तों इसके बाद आप directly question number ten solve करो। देन इसके बाद ट्वेल्व आप सॉल्व करो। एंड दोस्तों इसके बाद सेवनटीन नंबर का क्वेश्चन सॉल्व करो, सब बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। एंड दोस्तों इसके बाद नाइनटीन्थ और एटीन, एटीन अगर आप सॉल्व कर ले रहे हो तो ट्वेंटी थ्री सेम क्वेश्चन है। एंड दोस्तों ट्वेंटी फोर का question number first and question number third बहुत ही अच्छे से आपको सॉल्व करना है। या तो question number first and fourth भी आप सॉल्व कर सकते हो अगर थर्ड नहीं करना है। 1.2 very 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 important question. 1.2 में क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का फर्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों एंड सेकंड क्वेश्चन है, फर्स्ट एंड सेकंड, या तो फर्स्ट एंड फोर्थ सॉल्व कर लो। एंड दोस्तों इसके बाद question number second, third, fourth, fifth, ये बहुत सारे कॉलेजेस में नहीं पढ़ाया जाता है, बट फिर भी अगर आपके कॉलेज में पढ़ाया है तो सभी के एक एक क्वेश्चन आप सॉल्व कर लो।
एंड दोस्तों जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट आ रहा है 1.3, इसके अंदर से देखो एक क्वेश्चन कंफर्म है, square root of complex number, जो मैंने अभी पहले वाला एक्सरसाइज बताया, पर यहाँ से एक क्वेश्चन अगर आपके कॉलेज में पोलार फॉर्म सिखाया है तो भाई पोलार फॉर्म का एक क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। तो देखो सबसे पहला मॉड्यूलस और एम्पलीट्यूड बहुत अच्छे से कवर कर लेना। क्वेश्चन नंबर वन में कोई भी आप रैंडमली इसमें से दो क्वेश्चन सॉल्व कर लो, मेरे हिसाब से फर्स्ट एंड फिफ्थ सॉल्व कर लो या सिक्स भी साथ में सॉल्व कर लोगे क्योंकि ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। एंड दोस्तों इसके बाद डायरेक्ट आप आ जाओ क्वेश्चन नंबर फोर पे। क्वेश्चन नंबर फोर वाला अगर आपने पार्ट सॉल्व किया तो लगभग इस एक्सरसाइज का पार्ट आपका हो गया। एंड दोस्तों इसके बाद अगर आप चाहिए तो क्वेश्चन नंबर एट का एक दो क्वेश्चन देख लो, नाइन का एक दो देख लो, बस इसके अंदर दो ही क्वेश्चन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड दोस्तों इसके बाद अगर मैं लास्ट एक्सरसाइज की बात करूँ तो मोस्ट ऑफ द कॉलेजेस में ये एक्सरसाइज पढ़ाया भी नहीं जाता, बट अगर आपके कॉलेज में अगर पढ़ाया जा रहा है तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट जो है उसमें का एक आध क्वेश्चन नहीं सॉल्व करोगे तो भी चलेगा। मेन क्वेश्चन सेकंड है दोस्तों, सेकंड क्वेश्चन में एटलीस्ट स्टार्टिंग के तीन से चार क्वेश्चन सॉल्व कर लो, आपका काम हो जाएगा। और लगभग और कहीं कहीं पे दोस्तों कॉलेजेस में क्वेश्चन नंबर फोर्थ पढ़ाया जाता है तो आ सकता है, अदरवाइज नहीं पढ़ाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। तो इतना पार्ट अगर आपने कवर कर दिया तो बहुत अच्छे से पूरा का पूरा पार्ट आपका कवर हो जाएगा। वीडियो को देखने के लिए दिल से thanks, thank you so much दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।